Welcome friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका। देखिए I three ten generation के साथ एक Graphic Card को पेयर करके GTA-V चलाएंगे। जैसे कि कमेंट आते हैं GTA-V sir चलाना है, एक अच्छा सा पीसी बिल्ड कर दीजिए, Gaming pc होना चाहिए, इसमें ट्रिपल ए Gaming हमारी हो जाए, मतलब जो है GTA-V जैसे गेम्स उस रेंज के सभी चल जाएं, और साथ ही साथ एक अच्छे वीडियो एडिटिंग हो जाए अच्छी स्पीड के साथ। तो एक पीसी बिल्ड करने का प्रयास कर रहे हैं। तीस से बत्तीस हज़ार के आसपास जो है हमारा तैंतीस हज़ार ऐसे लमसम बजट खिसी आएगा, लेकिन इस बजट में जो है आपका बहुत अच्छा जो है specification के साथ पीसी बिल्ड हो जाएगा। जो जिस तरह की आप मन में ख्वाहिश लिए घूम रहे हैं GTA-V जैसे गेम्स की, तो ये आसानी से जो है आराम से प्ले करा देगा, इससे हाई लेवल तक के आपके गेम चला देगा। तो बहुत ही अच्छी स्पीड में, बहुत ही अच्छी फ्रिक्वेंसी के साथ, बहुत ही अच्छी रेजोल्यूशन के साथ में जो है ये सब आपके गेम चलेंगे। और प्रोसेसर हमारा वही बजट रेंज में चला रहे हैं, आई फाइव पे नहीं जा रहे हैं, आई सेवन पे नहीं जा रहे हैं, या कोई राइजन के प्रोसेसर को अभी नहीं ले रहे हैं, सिर्फ बजट रेंज में चल रहे हैं। I three ten generation में एफ सीरीज़ के प्रोसेसर के साथ में चल रहे हैं। बहुत ही उम्दा रेट में प्रोसेसर है, सात हज़ार नौ सौ उनतीस रुपये। जो भी पीसी बिल्ड होगा ऑनलाइन होगा, ऑनलाइन प्राइस होगा, ना कहीं का लफड़ा है, सीधा अमेजोन को डाउनलोड करना है और ऑर्डर कर देने हैं। पीसी बिल्ड कर लेना है, कहीं भी जाके अपने नज़दीकी शॉप पे ले जाना और इन पार्ट्स को बिल्ड असेंबल करा लेना। विंडो इंस्टॉल करने के बाद अपने सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करो, आराम से चलाओ। तो इस तरह का जो है आपका अमेजोन से हम पार्ट्स मंगा सकते हैं। एक आपका I three ten generation का प्रोसेसर है, बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर है, जिसमें आपके चार कोर आठ थ्रेड्स इसमें आपको देखने को मिलेंगे। एल जी ए बारह सौ सॉकेट पे रन करने वाला है प्रोसेसर। और इसकी अगर फ्रिक्वेंसी अगर हम लोग देखें तो बेस फ्रिक्वेंसी 3.6 गीगाहर्ट्ज़ की बेस्ट फ्रिक्वेंसी है बेस वाली। और इसमें टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हुआ है। इसके बाद जो है आप 4.3 गीगाहर्ट्ज़ तक जो है इसे मैक्सिमम बूस्ट करा सकते हैं। तो ये रही थोड़ी बहुत जो है इसकी specification. और सिक्स एम बी का जो है इंटरनल इसका स्मार्ट कैश मेमोरी, जो कि बहुत तेज़ वाली मेमोरी होती है, वो आपको देखने को मिल जाती है। एक सौ अट्ठाईस जी बी तक रैम आपकी सपोर्ट कर जाएगा और सपोर्ट जो रैम करेगा वो छब्बीस सौ छियासठ मेगा हर्ट्ज़ की होगी। तो बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ तक की रैम हम इसमें लगाएंगे और प्रोसेसर का पूरा जो है झंडू बाम बना देंगे, इसको अच्छी तरह से घुमा देंगे, यूज कर लेंगे इसका पूरा प्रोसेसर का। तो बढ़िया प्रोसेसर है इस प्राइस रेंज में, आठ हज़ार रुपये में बढ़िया प्रोसेसर आपको देखने को मिल जाता है। ऑफलाइन चाहें तो एक बार ऑफलाइन भी इन सब पार्ट्स को आप ऑफलाइन भी ट्राई कर सकते हैं। थोड़ा बहुत अगर कहीं से पैसा बच रहा है तो सही है, अगर टाइम नहीं है आपके पास तो ऑनलाइन ऑर्डर कर दो, तब भी जो है आप ठीक रहेंगे। देखिए एक बार एल जी ए बारह सौ सॉकेट पर चलने वाला मदरबोर्ड लगाएंगे जो हमारा 500 सीरीज़ में होगा, यानी कि 11 जनरेशन के भी इसमें आप प्रोसेसर लगा सकते हो, दिक्कत नहीं होने वाली है। और Graphic Card इसमें 4.0 यानी कि लेटेस्ट वाले भी इसमें आप लगा सकते हो, तो लेटेस्ट वाले भी आप इसमें Graphic Card लगा सकते हो और आपके पुराने वाले भी इसमें चल जाएंगे, तो इसमें जो है दिक्कत नहीं होगी। जिस तरह से आपकी पेन ड्राइव रहती है 3 पॉइंट से ऊपर वाले जितने भी वर्जन हैं उनमें 2.0 भी सपोर्ट कर जाता है। इसी प्रकार ये आपका P C I slot 4.0 है, इसमें भी आपके 3 पॉइंट वाले Graphic Card सपोर्ट करेंगे। और अगर आप इसमें हल्का लगाना चाह रहे हैं थोड़ा मदरबोर्ड, तो हल्का भी लगा सकते हैं, 400 सीरीज़ की भी लगा सकते हैं। 5000 के लमसम जो है आपको देखने को मिल जाते हैं, तमाम तरह के ब्रांड अभी अवेलेबल हैं, उनको ले सकते हो, दिक्कत नहीं होगी। ये जो है थोड़ा अप अपग्रेडेड वाला है, 11 जनरेशन तक के प्रोसेसर इसमें सपोर्ट कर जाएंगे। भविष्य में कोई जो है आप इसमें तगड़ा Graphic Card भी लगा सकते हो, तो जो कि 4.0 जो है वर्जन पे सपोर्ट करे। तो यहाँ पे जो है इसकी एम आर पी है छप्पन सौ नवासी रुपया और 3 साल इस पे भी आपको वारंटी देखने को मिल जाती है। तमाम तरह के पोर्ट्स इसमें आपको जो बेसिक पोर्ट्स रहते हैं वो आपको देखने को यहाँ पे मिलेंगे। वी जी ए, वी जी ए इसमें नहीं है, इसमें आपका वी जी ए चेक कर लेते हैं एक बार, वी जी ए पोर्ट है या नहीं है, फिर उसके बाद देखेंगे। तो जैसा कि चेक कर पा रहे हैं यहाँ पे वी जी ए का पोर्ट यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे लिखा है कि वी जी ए पोर्ट जो है आपका अवेलेबल है यहाँ पे। और तो यहाँ पे जो है आपका एक एच डी एम आई, एक वी जी ए पोर्ट, दो आपके 2.0 जनरेशन के U S B port, 3.2 generation के आपके दो हैं, फिर नीचे दो और दिए गए हैं 2.0 के, यानी कि टोटल 6 यू एस बी पोर्ट हैं, जिनमें आपके चार 2.0 के पोर्ट हैं। एक पुराने टाइप का कीबोर्ड माउस वाला पोर्ट है और एक लैन वाला पोर्ट है, बाकी ऑडियो वाले आपके 3 पोर्ट्स हैं। तो ये जो है कुछ बेसिक स्पेसिफिकेशन है इसका, 3 साल की वारंटी है इस पर। और ये जो है आपका बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ फ्रिक्वेंसी की चौंसठ जी बी तक की रैम आप इसमें लगा सकते हैं इस वाले मदरबोर्ड में। तो ये जो है आपका मदरबोर्ड का कुछ ज्ञान रहा। अब बात करेंगे, देखिए जिस तरह से Graphic Card के आजकल रेट अप डाउन हो रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा डबल हो चुके हैं रेट। तो तमाम तरह के जो है सिस्टम जो है आजकल बगैर Graphic Card के बिल्ड हो रहा है, यानी कि इनबिल्ट ग्राफिक जो प्रोसेसर के साथ आते हैं उन्हीं पे ही लोग अपना सिस्टम बिल्ड करा लेते हैं। तो ये वाला जो है Graphic Card G T ten thirty काफ़ी पहले लॉन्च हुआ था, आप सोचते हो काफ़ी पुराना लगा रहे हैं, लेकिन ठीक ठाक है। अभी आठ हज़ार आठ सौ पचास रुपये में ये बिक रहा है, डबल रेट है, लेकिन जिस हिसाब से Graphic Card जो है महंगे हैं, तो उस हिसाब से तो अभी के लिए तो अगर Graphic Card के साथ आप Gaming करना चाह रहे हैं तो, क्योंकि Graphic Card से जो Gaming में बात आती है वो इनबिल्ट वाले ग्राफिक में आ नहीं पाती है, तो Graphic Card जो है लगाना कंपलसरी है। अगर अच्छी Gaming आपको परफॉर्मेंस चाहिए तो चाहे हल्का फुल्का ही लगा लीजिए। देखिए थोड़ा आठ हज़ार आठ सौ पचास रुपये इसका रेट लिख रहे हैं अमेज़ोन पे, तो एम आर पी तो डबल के आसपास हो ही जाती है, लेकिन अभी जो है सभी चीज़ पे जो है ग्राफिक कार्ड्स पे ही सबसे ज़्यादा जो है महंगाई आई हुई है, सबसे ज़्यादा ब्लैक मार्केट मार्केटिंग इसी की हो रही है। यहाँ देखिए लिखा भी है कि इसमें आप ट्रिपल ए गेम, जो ट्रिपल ए सीरीज़ के गेम हैं, जितने भी गेम्स हैं, टाइटल जो ट्रिपल ए गेम्स का जो टाइटल जिनको मिला हुआ है वो सब आप कर पाएंगे Gaming इस पर। और GTA-V जो है कैन बी प्लेड, यानी कि GTA-V भी जो है इसके साथ टाइटल आ रहा है, आप इस पर रन कर पाओगे ग्यारह सौ बावन मेगा हर्ट्ज़ क्लॉक स्पीड के साथ में, ऐसा ये बता रहे हैं। और तीन साल की इस Graphic Card के साथ वारंटी आपको देखने को मिलती है। तो ओल्ड पुराने प्रोसेस पुराने Graphic Card लेने से तो बढ़िया है आप इसको ले सकते हैं, या फिर आपके पास कोई पुराना Graphic Card है पहले से, या फिर आ, कहीं कोई आप ऐसे एरिया में रहते हैं जहाँ पे Graphic Card जो है आपको सस्ता मिल जाता है, तो इसको पेयर करके मेन चीज़ है आप GTA-V जैसे गेम कर पाएंगे। ट्रिपल ए Gaming से मतलब है तो ट्रिपल ए Gaming को पहले अगर आप देखोगे तो उससे पहले देखते हैं इस जी टी टेन थर्टी के बारे में थोड़ा सा जानकारी लेके। तो ये जो है एनवीडिया की वेबसाइट है और यहाँ पे जो है कुछ ग्राफिक देखिए, सबसे लोएस्ट वाला है जी फोर सीरीज़ में जो है जी टी टेन थर्टी, इसके ऊपर जी टेन फिफ्टी है, टेन फिफ्टी टी आई है, टेन सिक्सटी भी है, फिर उसके बाद टेन सेवेंटी है। इस तरह से जो है इन्होंने अपनी वेबसाइट पर शो करा रखे हैं। तमाम तरह के जो है इन्होंने Graphic Card बना रखे हैं और अलग-अलग जो है सभी का जो है अलग-अलग तरह से परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलता है। फ़िलहाल इस वाले सबसे लोएस्ट वाला है हमारा, लेकिन जो है वो परफॉर्मेंस जो है हमारा ट्रिपल ए Gaming हमारी करा देगा। तो इसमें यहाँ पे स्पेसिफिकेशन कुछ लिखे गए हैं, आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हो। और इसमें मेमोरी स्पीड बताई गई है दोनों की, जो डी डी आर फोर है, डी डी आर फाइव वाला, तो इन सब की जो है आपको डिटेल्स जो है चेक करना चाहें तो चेक कर सकते हैं। हल्की फुल्की आपको यहाँ पे वेबसाइट पे भी जानकारी मिल जाती है। जैसे कि हमारा ये Graphic Card जो है वो D D R four RAM वाला है और यहाँ पे डी डी आर फोर वाला देखो फिर जो है हम लोग चेक करेंगे। तो इसको देखें तो यहाँ पे देखने पे आपको पता लगता है जो हमारा DDR4 वाला जो है वर्जन है, इस पर आप देखिए जो एनवीडिया कोर्स तीन सौ चौरासी यहाँ पे दिखा रहे हैं, बूस्ट क्लॉक आप तेरह सौ उनासी मेगा हर्ट्ज़ तक की कर सकते हैं। इस पर मेमोरी स्पीड आपकी एक हज़ार पचास, अभी एक हज़ार पचास यहाँ पे लिख तो दिया है लेकिन मेगा हर्ट्ज़ में है, किस चीज़ में है या फिर डिफाइन नहीं किया गया है। और स्टैंडर्ड मेमोरी कॉन्फ़िगरेशन दो जी बी वाला Graphic Card यहाँ बता रहे हैं, चौंसठ बिट पे चल रहा है और बैंडविड्थ इसकी सोलह पॉइंट एट जी बी पर सेकेंड की है, ऐसा ये बता रहे हैं। जी पी यू को बूस्ट करा करा सकते हैं इसके थ्रू, हाँ तो करा सकते हैं भाई। और माइक्रोसॉफ्ट डायरेक्ट एक्स का सपोर्ट है। बाकी आपको ये जो केबल आपका थ्री पॉइंट ज़ीरो वाला लगेगा, इस पर पी सी आई स्लॉट आपका। और यहाँ पे जो है आपका मैक्सिमम डिजिटल रिजोल्यूशन जो है आपका अच्छा खासा आपको मिल रहा है और सिक्सटी हर्ट्ज़ पे आपको मिल रहा है। तो आपका जो है फुल एच डी आपका आराम से चलने वाला है। तो बस यहीं तक जो है यहाँ पे Graphic Card का पावर कंजप्शन जो है बीस वाट है और मिनिमम रिकमेंडेड सिस्टम पावर लगभग तीन सौ वाट जो है कम से कम पावर सप्लाई होनी चाहिए जब इसको आप लगा रहे हो Graphic Card को। तो हम लोग जो है इस वाले में तो 600 वाट का लगा रहे हैं, डबल, हमें कोई समस्या नहीं होगी। तो ये रही आपकी कुछ हल्की फुल्की जानकारी इस वाले Graphic Card की। तो Graphic Card जो है हमारा यहाँ पे लिख रहे हैं फोर जी बी का है, D D R four RAM है इसमें फोर जी बी और जी टी टेन थर्टी है। ट्रिपल ए Gaming इसमें हो जाएगी। ट्रिपल ए Gaming का मतलब जो है इस तरह के गेम आपके जो बता रहे हैं रैंक करे गए हैं दो हज़ार इक्कीस में, अभी तो बाईस चल रही है। तो ये ट्रिपल ए Gaming में इस तरह के गेम आपके आ रहे हैं। ये जो है आपका पहला गेम, तो यहाँ पे जो है लगभग इस वाले वेबसाइट पर दस गेम यहाँ पे ट्रिपल ए Gaming वाले दिए गए हैं। जैसे कि यहाँ पे लिखा है ghost of the Tsushima director cut eighty eight, monster hunt rise, ये वाला गेम है आपका, और रिफ्ट अपार्ट ये वाला गेम यहाँ पे दिया गया है, डेथ लूप ये वाला गेम है, फाइनल फैंटेसी। तो ये आपके लेटेस्ट लेटेस्ट जो भी गेम है वो अधिकतर चले जाएंगे। यहाँ पे जो है जो ट्रिपल ए गेम जो इस सीरीज़ में आपको दिखा रहे हैं वो सब आपके चलने वाले हैं।
ये जो है इस वाले पेयर के साथ चल जाएंगे। तो मेन चीज़ है आपका जो है एक प्रोसेसर आठ हज़ार रुपये का और इसी कीमत का लगभग Graphic Card जो है इससे ज़्यादा आपका लगाना पड़ रहा है, तब जाके सोलह हज़ार रुपये के आसपास, सोलह सोलह हज़ार आठ सौ में एक आपका प्रोसेसर विद Graphic Card तैयार हो रहा है। तो भाई मेरे यहाँ तक जो है आपका सोलह हज़ार के बजट में आप स्वयं देखो कौन सा आपका कोई ऐसा है जो आपका इंटरनल ग्राफिक के साथ Graphic Card मिल रहा है, तो कमेंट करके आप बताना जो इस जोड़ी के मुकाबले ज़्यादा बेहतर हो। अगर आप आई फाइव टेंथ जनरेशन की बात करोगे जिसमें इंटरनल ग्राफिक है, तो आज की डेट में वो भी महंगा है, लगभग अठारह हज़ार के तकरीबन आसपास आता है। और वो क्या इसकी टक्कर का होगा आप बताना मुझे। आई फाइव इलेवन जनरेशन आता है जो कि लगभग बीस हज़ार के लमसम है, तो वो जो है वो तगड़ा थोड़ा पड़ जाएगा इससे। लेकिन जो है फ़िलहाल ये जो है अभी बेस्ट जोड़ी है इनकी अभी वर्तमान में देखी जाए। अगर ये Graphic Card अगर सही रेट पे मिल जाता है, छः हज़ार के लमसम भी अगर मिल जाता है, तब भी आपके लिए जो है बेहतर रहेगा। तो काफ़ी बात कर ली हमने डिटेल में इस पर। और एक सिस्टम के लिए आजकल जो है सबसे ज़्यादा मैक्सिमम स्पीड पे, फ्रिक्वेंसी पे चलाने के लिए एक अच्छी स्पीड की जो है M dot two N V M E जो है बहुत ही ज़्यादा मैटर करती है। तो जब भी आप सिस्टम बिल्ड करें तो मदरबोर्ड को देखें, प्रोसेसर को देखें, सपोर्ट कर रहा है तो उसमें जो है लगा लीजिए आंखें बंद करके आराम से, जिससे कि जो है आपका सिस्टम जो है बिल्कुल चरम आप आनंद आनंद ले पाएँ Gaming का, बिल्कुल स्मूथली। तो जिसमें आपका प्रोसेसर का भरपूर आप आनंद उठा पाओगे, रैम का भरपूर आप मज़ा ले पाओगे, तो वो जो है बेहतर रहेगा। देखिए यहाँ पे एक ज़्यादा बेहतर नहीं तो ज़्यादा बेकार भी नहीं है, सबसे लोएस्ट ही लगा रहे हैं हम इस सिस्टम में। चौबीस सौ छब्बीस रुपये की है और दो सौ चालीस जी बी की एक एम डॉट टू इस वाले बिल्ड में लगा लेना है। तीन साल की इस पर वारंटी आपको मिलेगी। रीड और राइट स्पीड इसकी पैंतालीस, पाँच सौ पैंतालीस एम बी पर सेकेंड है। आप ज़्यादा स्पीड वाली लगा सकते हो, लगभग पैंतीस सौ के आसपास आपको, उससे ऊपर आपको जाना पड़ेगा। और पाँच सौ जी बी में जाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा स्पीड वाली आपको मिल जाएंगी, जो कि आपकी दो हज़ार एम बी पर सेकंड तक की स्पीड आपको दे देंगी, पैंतीस सौ एम बी पर सेकंड की भी दे देंगी। फ़िलहाल जो है एक अच्छे बजट में चौबीस सौ छब्बीस रुपये में दो सौ चालीस जी बी की आपको अभी वर्तमान में एस एस डी की टक्कर जो है एम डॉट टू आपको नहीं मिलने वाली है, तो जो कि एस एस डी से तो बेहतर ही है एम डॉट टू, तो ये लगा लें आप, अच्छी स्पीड आपको मिलेगी।
एक इतने बड़े सिस्टम के लिए कम से कम मिनिमम रिक्वायरमेंट एक आठ जी बी की रैम की तो है ही, और छब्बीस सौ छियासठ मेगा हर्ट्ज़ का प्रोसेसर है, फ्रीक्वेंसी को सपोर्ट कर रहा है। आप छब्बीस सौ छियासठ की मत लगाओ क्योंकि रैम जो है प्रोसेसर को घुमा नहीं पाएगी पूरी तरह से, मतलब जो है उसका जो है आप यूज़ कर नहीं पाओगे। बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी की रैम लगाना, ज़्यादा अंतर आपको विशेष पड़ेगा नहीं। आप चाहो तो छब्बीस सौ छियासठ मेगा हर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी को भी लगा सकते हो। तो तकरीबन अभी तो अडाटा कंपनी की लगभग अट्ठाईस सौ के आसपास मिलती रही, अब अचानक से रेट बढ़ गए सभी के रैम पे भी। आज जब मैं वीडियो बना रहा हूँ। वारंटी पॉलिसी की बात करें रैम पे, इस पे लाइफ टाइम वारंटी इस पे भी लिख रहे हैं, तकरीबन दस साल की वारंटी इस पे होगी। तो एक रैम आपको बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ की इसमें लगा रहे हैं, आठ जी बी की। रैम थोड़ी बढ़ा लोगे तब भी कोई दिक्कत नहीं, स्टिक एक सोलह जी बी कर सकते हो, बहुत बढ़िया चलेगा फिर। अभी जो है हम आठ जी बी की इस वाले पीसी बिल्ड में इस्तेमाल करने जा रहे हैं। इन सभी पार्ट्स को एक पावर देने के लिए एक अच्छी पावर सप्लाई की ज़रूरत है। छः सौ वाट की पावर सप्लाई लगा देते हैं, तकरीबन बाईस सौ चौबीस रुपये इसका एम आर पी। आप साढ़े पाँच सौ वाट की भी लगा सकते हो, पाँच सौ साढ़े पाँच सौ वाट की, बहुत बढ़िया वो भी रहेगी। फ़िलहाल जो है एक दो हज़ार या बाईस सौ रुपये का एक बजट लेके चल रहे हैं पावर सप्लाई के लिए। दो साल की इस पर वारंटी आपको मिल जाती है। पाँच सौ वाट की भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, कोई इशू नहीं होगा। एक देखिए इतने जब पार्ट्स लगा रहे हैं तो एक अच्छा जो है लुक पीसी को तो चाहिए ही, हर एक की आपकी फरमाइश रिक्वेस्ट रहती है। तो एक आरजीबी कैबिनेट के लिए बजट हमारा रहेगा तीन हज़ार रुपया इस वाले बिल्ड में। तो सभी पार्ट्स में जो है अलग-अलग जो है बांटा गया है बजट के लिए। जब टोटल होगा तो आप जो है उसमें से अपनी सुविधा अनुसार आगे पीछे पार्ट्स को कर सकते हो, जिससे कि बजट में जो है थोड़ा हेर फेर आगे पीछे हो जाएगा। तीन हज़ार रुपये आपको यहाँ पे कैबिनेट के लिए रखे गए हैं। इस वाली कैबिनेट की बात करें तो आगे और पीछे दोनों, यानी कि रियर साइड और जो है आपका, देखिए यहाँ पे लिखा भी है कैबिनेट विद एक जो है फ़ैन आपका एक सौ बीस एम एम का आ, जो है आपका कहाँ पे है, एक आरजीबी स्ट्रिप आपको मिलेगी और एक फ़ैन आपको मिलेगा। तो एक फ्रंट साइड पे है और एक बैक बैक साइड पे है। कहने का मतलब ये है दोनों फ्री मिल रहे हैं और आगे एक स्ट्रिप है, ये भी आपको लगी लगाई आरजीबी की मिलेगी। देखिए यहाँ पे लिखा है the case comes with one एक सौ बीस M M A R G B fan and R G B strip on front and one एक सौ बीस M M R G B fan और रियर साइड। तो ये जो है आपका आगे और पीछे इसमें लगी हुई आर जी बी फ़ैन मिल रहा है। तो ये जो है थोड़ा आपको जो है आर जी बी का लुक देखने को इस वाले पीसी में मिल जाता है। बहुत सारी कैबिनेटें आपको मिलेंगी तीन हज़ार रुपये के बजट में, अच्छा खासा पैसा होता है तीन हज़ार रुपया। टोटल देखेंगे एक आठ जी बी की रैम, एक तीन हज़ार रुपये की कैबिनेट, दो हज़ार या बाईस सौ की एक पावर सप्लाई, एक एम डॉट टू, एक मदरबोर्ड और एक आपका processor i three ten generation चार कोर आठ थ्रेड्स वाला, ऊपर से एक Graphic Card G T ten thirty. पुराना है लेकिन पेयर अच्छा बन रहा है। तो यहाँ पे जो है तैंतीस हज़ार दो सौ छब्बीस रुपये है यहाँ पे पैसा हमारा बैठा जाके, तकरीबन तैंतीस हज़ार के आसपास आपका पीसी बिल्ड हुआ। और इसमें पैसा आप घटा बढ़ा सकते हो अपनी सुविधा अनुसार। पावर सप्लाई 500 वाट की ले सकते हो या तकरीबन अगर अच्छा लगाओगे पावर सप्लाई 2000 से तो कम मिलने वाली है नहीं। जो भी गुंजाइश हो सकती थी वो इस वाले में कर दी और इससे ज़्यादा आप घटा नहीं पाओगे। घटाओगे तो कैबिनेट में आपको आरजीबी नहीं मिलेगी, नॉर्मल वाली कैबिनेट लगाओगे तो आपके 2000 रुपये कम होंगे। मदरबोर्ड हाँ थोड़ा लो क्वालिटी का लगा सकते हो, 400 सीरीज़ का तो लो क्वालिटी नहीं होगी, लेकिन फ़िलहाल जो है सही रहेगा वो भी आपके लिए। पाँच हज़ार रुपये के आसपास वो भी आपको मिल जाएगा, तो थोड़े बहुत पैसे बच सकते हैं। फ़िलहाल इस वाले में तैंतीस हज़ार रुपये आपका तकरीबन ऑनलाइन बन रहा है। तो पीसी बिल्ड आपका हो जाएगा, एक gaming PC triple A gaming आपकी कराएगा। GTA-V के बहुत कमेंट आते हैं, वो आपके चलाएगा, पबजी चलाएगा, इस तरह के गेम आपके आराम से चला देगा। तो एक अच्छे बजट में एक अच्छा पीसी जो है आज के जो है वीडियो में हमने देखा। कमेंट करके बताइएगा कि क्या चीज़ जो है आपको इसमें और बेहतर कर सकते हैं हम लोग इस वाले पीसी में। और बजट आप बता दीजिए कि कोई अगर पीसी बिल्ड कराना है अमेज़ोन पे कितने तक का जो है आपका बजट है, उतने पे देखेंगे प्रयास करके बना के। और एक अच्छा जो है पीसी बिल्ड करने का प्रयास रहा है आज के वीडियो में, जो जो है आपकी बहुत जो है हेल्प करेगा, बहुत ही ज़्यादा जो है स्मूथ जो है Gaming आपकी कराएगा, तगड़े तगड़े आपके गेम चला देगा, लगभग दो जी बी तीन जी बी के मेमोरी के गेम आपके चला देगा। बहुत ही बढ़िया जो है आपका पीसी ये रहेगा। Graphic Card जो है आप देख ही रहे हैं कि किस हिसाब से Graphic Card जो है महंगाई Graphic Card पे आ गई है। और थोड़ा ये है कि दुख होता है कि आने वाले समय में भी मुझे नहीं लगता कि Graphic Card जो है सस्ते होने वाले हैं। टी आई जितने भी मॉडल हैं वो और ज़्यादा जो है उनका शॉर्टेज है, तो अभी लोएस्ट वाले से ही काम चला रहे हैं। आप देखते हैं कि एक चीज़ मैं आपको और बताऊं कि इस तरह का भी ये Graphic Card जो बिल्कुल ही लो प्रोफाइल Graphic Card है, जो खाली डिस्प्ले के लिए यूज होता है, और कई वीडियो भी मैंने इस पे बनाए जो खाली डिस्प्ले ले आए इस वाले प्रोसेसर के साथ में और आपका जो है काम चला दे। ये भी आज के रेट में साढ़े चार हज़ार रुपये इसमें दिखा रहे हैं, ढाई हज़ार रुपये में मिल जाया करता था ये, और ये भी आपका इतना महंगा है। तो चूँकि इतना महंगा जब यही मिल रहा है तो इससे तो बेहतर है आप ये वाला ले लो, तब भी जो है आपका बहुत अच्छा काम निकल जाएगा आज के समय में देखते हुए। और आपके लिए अगर कोई बेस्ट ऑप्शन मिल जाता है इस वक्त Graphic Card का कोई अपग्रेडेड मॉडल, टॉप मॉडल अच्छे प्राइस में, तब तो क्या कहने हैं उस चीज़ के, तो वो तो अलग बात रही, लेकिन सबके लिए ये ऑप्शन नहीं उपलब्ध होगा। इसीलिए जो है ये वाला पीसी जो है आपके लिए बेस्ट रहेगा आज की डेट में, वर्तमान में। तो वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। कोई मन में अगर शंका अभी बकाया है तो कमेंट करो, कमेंट का आपको उत्तर मिलेगा, देर सवेर ज़रूर मिलेगा। और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।